हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका एक बार फिर से हमारे चैनल पे स्वागत है। तो friends, group D exam date को लेकर के एक बड़ी खबर आ रही है, ठीक है। बड़ी खबर में हम चर्चा कर लेते हैं, न्यूज़ देख लेते हैं, न्यूज़ में क्या लिखा हुआ है और क्या सच में अब एग्ज़ाम सितंबर में भी मुश्किल हो गया है। आप लोग इतने दिनों से वेट कर रहे थे, जुलाई अगस्त, अब सितंबर भी आने वाला है, क्या आप सितंबर में भी एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा? और ECA कौन है, यानी एग्ज़ाम कंडक्टिंग एजेंसी कौन है, इसको लेकर के काफ़ी अफवाहें फैल रही हैं फ्रेंड्स। मैंने अभी तक इस पर कोई वीडियो नहीं बनाया था, सोचा मैं भी इस पर मतलब बात कर ही लूँ कि TCS है या सच में NSEIT आ गया यहाँ पे नया मतलब एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी। हम इस पर चर्चा करेंगे, लेकिन पहले न्यूज़ देख लेते हैं, न्यूज़ में क्या कहा जा रहा है। देख रहे हैं साइड में स्क्रीनशॉट में लगाया हूँ जी न्यूज़ का, यहाँ पे क्या देखिए क्या लिखा है, RRB group D exam 2021 update, जाने कब से होगी परीक्षा। यहाँ देखें न्यू अपडेट, ठीक है, ये आज ही का न्यूज़ है फ्रेंड्स, ठीक है। आप देख लेते हैं क्या लिखा हुआ है, फिर हम बात करेंगे एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी को। देखिए क्या लिखा है, RRB group D exam 2021 update, जाने कब से होगी परीक्षा। यहाँ देखिए न्यू अपडेट, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा है इसमें, भारतीय रेलवे भर्ती board RRB group D exam 2021 की इस भर्ती के लिए लगभग 2 करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। तो फ्रेंड्स 2 करोड़ अभ्यर्थी ने अभ्यर्थी आपको मालूम कितने, 1 करोड़ 15 लाख हैं, जिसकी वजह से यह परीक्षा भी कई चरणों में आयोजित की जाएगी। हालांकि परीक्षा की तारीखों का अभी ऐलान नहीं किया गया। तो ये सही है कि परीक्षा कई चरणों में आयोजित की जाएंगी, लेकिन ये बिल्कुल फेक है कि 2 करोड़ यहाँ अभ्यर्थी हैं, अभ्यर्थी तो केवल 1 करोड़ 15 लाख हैं, ठीक है। और कहा जा रहा है हालांकि अभी तक परीक्षा का, परीक्षा की तारीखों का ऐलान नहीं किया गया, ये सही है, ठीक है। इसमें देखते हैं डिटेल में क्या लिखा हुआ है। भारतीय रेलवे बोर्ड आरआरबी की तरफ से ग्रुप डी के 1 लाख से ज़्यादा पदों पर भर्तियां की जाएंगी। इस भर्ती के लिए आवेदन 2019 में भरे गए थे, लेकिन परीक्षा 2019 लोकसभा चुनाव की वजह से नहीं हो सकी। वहीं उसके बाद कोरोना की पहली और दूसरी लहर की वजह से भी परीक्षा नहीं हो सकी, जिसके बाद से ही अभ्यर्थी परीक्षा की तारीखों का इंतजार कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपको मालूम है ये बात में सच्चाई है कि उस टाइम इलेक्शन था, इस वजह से नहीं हो पाया था। उसके बाद समय मिला था गवर्नमेंट को, फिर गवर्नमेंट ने एग्ज़ाम नहीं कराया, लेकिन उसके बाद से लगातार कोरोना की वजह से एग्ज़ाम नहीं हो पा रहा है, इसमें सच्चाई है, ठीक है। यहाँ पे गवर्नमेंट भी मजबूर है, लेकिन अगर गवर्नमेंट चाहती 2019 में एग्ज़ाम करा सकती थी, क्योंकि सेम गवर्नमेंट वापस आई थी, इलेक्शन के बाद भी एग्ज़ाम हो सकता था या फिर इलेक्शन से पहले भी एग्ज़ाम स्टार्ट कराए जा सकते थे। वैसे मान लीजिए इलेक्शन टाइम फॉर्म है तो इलेक्शन तो बीत चुका था लगभग, ठीक है, तो इलेक्शन के बाद तत्काल एग्जाम कराए जा सकते थे, जून जुलाई से कराए जा सकते थे, लेकिन तब नहीं कराएगा। उसके बाद से लगातार कोविड की वजह से एग्जाम टलता जा रहा है, ठीक है। और अभी क्या है, अभी नया इशू खड़ा हो गया एग्जाम कंडक्टिंग एजेंसी को लेकर के। तमाम लोग तमाम तरह के प्रूफ दिखा रहे हैं, कह रहे हैं कि NSEIT exam अब कराएगा, कंफर्म हो गया है, और अक्टूबर में एसएससी का एग्जाम होने वाला है, इसी, इसी मतलब किसकी तरफ से, TCS की तरफ से, यानी कि TCS अब एग्जाम नहीं कराएगा, ये कंफर्म हो गया, ऐसा लोग बोल रहे हैं, ठीक है। तो मैं भी बताऊंगा प्रूफ के साथ कि क्या सच्चाई है क्या सच्चाई नहीं है। पहले ये देखते हैं, पहले ये न्यूज़ क्या लिखा हुआ है।
तो यहाँ क्या लिखा है फ्रेंड्स, भारतीय रेलवे भर्ती board RRB group D exam 2021 की इस भर्ती के लिए लगभग दो करोड़ अभ्यर्थियों ने आवेदन किया, जिसकी वजह से यह परीक्षा भी कई चरणों में आयोजित की जाएगी। हालांकि परीक्षा की तारीखों का अभी ऐलान नहीं किया गया, लेकिन Rrb ntpc की परीक्षा खत्म हो चुकी है। ऐसे में उम्मीद जताई जा रही है कि परीक्षा की तारीखों का ऐलान जल्द किया जा सकता है। तो फ्रेंड्स दो करोड़ नहीं, मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ क्योंकि दोबारा इसे रिपीट किया गया इस लाइन को, तो अभ्यर्थी दो करोड़ नहीं है, एक करोड़ पंद्रह लाख केवल है, ठीक है। और परीक्षा कई चरणों में आयोजित होंगी, सही है। अब परीक्षा की तारीखों का ऐलान नहीं किया गया है और रीज़न ये भी था अभी तक एनटीपीसी कंप्लीट नहीं हुआ था, जो इकतीस जुलाई तक कंप्लीट हो चुका है फ्रेंड्स, ठीक है। उसकी भी मैं एक कट ऑफ की वीडियो लेकर के बता दूंगा कल परसों में कि उसका एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकता है, कितना कट ऑफ जा सकता है, किसको सीबीटी टू का प्रिपरेशन करना चाहिए, किसको नहीं करना चाहिए प्रिपरेशन, किसको स्पेशली ग्रुप डी फोकस करना चाहिए और किसको दोनों पे फोकस करना चाहिए। मैं कल इस पर डिस्कशन कर लूँगा अगर टाइम मिला तो, या फिर कल नहीं तो परसों जरूर कर लूँगा, ठीक है। तो ऐसे उम्मीद जताई परीक्षा की तारीखों का ऐलान जल्द किया जाए, बात सही है, ऐलान बहुत जल्द किया जा सकता है, लेकिन क्या एग्जाम सितंबर में हो पाएगा या फिर सच में अब नवंबर दिसंबर जाएगा, जैसे कि बहुत से लोग कमेंट बॉक्स में बोल रहे हैं, क्या सच्चाई है ये जरूर जानना, मतलब जानना जरूरी है आप लोगों के लिए, ठीक है। तो आगे क्या लिखा है, बोर्ड के सूत्रों की माने तो ग्रुप डी की परीक्षा को लेकर सभी तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। अगर सब कुछ ठीक रहा तो जिस सेंटर पर एनटीपीसी की सीबीटी वन परीक्षा हुई थी उसी उसी सेंटर पर ग्रुप डी की भी परीक्षा कराई जा सकती है। तो फ्रेंड्स आपको मालूम है कि एनटीपीसी की सभी परीक्षाएं जो है TCS के सेंटर पे हुए थे, यानी कि आईओएन डिजिटल पे हुए थे, आपको मालूम है। और अगर आप लोग की बात माने, यानी कि कुछ यूट्यूबर्स की बात माने कि अगर ये एग्ज़ाम TCS नहीं करा रहा है, NSEIT करा रहा है, तो कहाँ से TCS का सेंटर NSEIT को मिल जाएगा? आप ये बताइए, क्या ये पॉसिबल है कि आईओएन जो डिजिटल सेंटर है उसे NSEIT बुक कर पाएगा, जबकि TCS आप लोग खुद कह रहे हैं कि एसएससी का एग्जाम कराने जा रहा है अक्टूबर में, और उससे पहले उम्मीद किया जा रहा है कि आपका ग्रुप डी स्टार्ट हो जाएगा सितंबर में, ठीक। तो आप ये बताइए, जब एन एस मतलब TCS नहीं करा रहा है, TCS अपना सेंटर दूसरे को क्यों देगा? आप खुद सोचिए। और जबकि NSEIT के पास भी सेंटर है, लेकिन इतनी अधिक सेंटर नहीं है कि वो रेलवे के एग्जाम करा पाए, ठीक है फ्रेंड्स। तो मैं आपको एक बार फिर से कंफर्म कर देना चाहता हूँ कि ये एग्जाम जो है TCS ही कराने वाली है, NSEIT नहीं कराने वाली है, ठीक है। ये बस, बस एक अफवाह है, बाकी लोग केवल अफवाह फैला रहे हैं, बाकी कुछ नहीं है। इतना बड़ा एग्जाम NSEIT कभी करा ही नहीं सकती है, क्योंकि NSEIT के पास बहुत कम सेंटर है और NSEIT के पास इतना मैन पावर भी नहीं है कोई इतना बड़ा एग्जाम करा पाए, ठीक है। क्योंकि NSEIT में बता दूँ केवल एंट्रेंस एग्जाम कराता है यूनिवर्सिटी वगैरह का और यूपी पुलिस के एग्जाम्स कराता है, बाकी कोई एग्जाम वो जल्दी नहीं कराता है। तो NSEIT बहुत ज़्यादा विश्वास नहीं कर सकते हैं और ना ही वो रेलवे का इतना बड़ा एग्जाम करा पाएगा। और सबसे बड़ा प्रूफ इसका ये भी है फ्रेंड्स, प्रूफ ये है कि अभी तक आपने जितने भी लिंक देखा है रेलवे की तरफ से, चाहे एनटीपीसी का चाहे ग्रुप डी का, उस पर आप देखे होंगे उस पर लिखा था D G A L M. D G A L M जब गूगल सर्च करेंगे साफ साफ बता देगा कि डी जी ए एल एम का मतलब क्या होता है। वो डायरेक्टली TCS का ही साइट है, वो बताया जाता है TCS का ही लिंक है। इससे कंफर्म हो जाता है, बार बार कंफर्म हो जाता है कि आपका एग्जाम TCS ही कराएगा, न कि NSEIT वगैरह कराएगा। ये सब फालतू मतलब एजेंसी से इतना आसान नहीं है रेलवे के एग्जाम को कराना, इतने बड़े एग्जाम को केवल TCS ही करा ही सकता है, बाकी कोई मुझे उम्मीद नहीं कि इंडिया में कराने वाला है इतना बड़ा एग्जाम, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप लोग कंफ्यूजन से दूर रहें और बाहर आ जाए इस संबंध से बात से कि कोई एग्जाम दूसरा एजेंसी कराना, ऐसा कुछ नहीं है, आपका एग्जाम जो है TCS ही कराएगा, ठीक है। आगे क्या लिखा है, बोर्ड के एक और सूत्र ने बताया कि पंद्रह से बीस अगस्त की लिखित परीक्षा की तारीखों का ऐलान कर सकते हैं। इनका मतलब है कि पंद्रह से बीस अगस्त के बीच लिखित परीक्षा की तारीखों का ऐलान किया सकते हैं। लोग टाइपिंग एरर कर दिए बहुत ज़्यादा, ठीक है। सच में यह है पंद्रह से बीस अगस्त के बीच तारीखों का ऐलान हो सकता है, मैं भी कह रहा हूँ, आपसे शुरू से कह रहा हूँ, ठीक है। ऐसे में अभ्यर्थियों को सलाह है कि विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट समय समय पर चेक करते रहे ताकि कोई महत्वपूर्ण सूचना न छूटने पाए। तो ये बात सही है फ्रेंड्स कि इसका अपडेट बहुत जल्द आ सकता है, लेकिन ऐसा मैंने क्यों थंबनेल बताया कि सितंबर मुश्किल, मैं ऐसा क्यों का सितंबर मुश्किल, क्योंकि आप लोग भी कमेंट कर रहे थे कि अक्टूबर में तो एसएससी का एग्जाम है तो कैसे एग्जाम होगा, तो नवंबर से पहले चांस नहीं बनता है। और दूसरा रीज़न लोग दे रहे थे कि एग्जाम जो है TCS नहीं कराएगा, NSEIT कराएगा। तो ये लोग क्या कौन है जो लोग बोले थे अगस्त में एग्जाम होगा, पहले लोग सोलह अगस्त को बोले, फिर बीस अगस्त को बोले, फिर इक्कीस अगस्त को बोले, फिर पच्चीस अगस्त को बोले। अभी अगस्त वाले भूत जो है बाहर भाग गए हैं, ठीक है, ये कहीं नजर नहीं आ रहे हैं कि अगस्त में अब फिर से बोले एग्जाम होने वाला है, ठीक है। लेकिन फ्रेंड्स सितंबर में एग्जाम होना मुश्किल इसलिए भी है, रीज़न ये है कि अब देख रहे हैं फिर से सारे स्टेट्स जो है फिर से बाउंडेशन लगाने स्टार्ट कर दिए, लॉकडाउन वर्ड तो नहीं यूज़ कर रहे हैं, बट आपको मालूम है हिमाचल प्रदेश में एक बार स्कूल खुला दो तारीख को, फिर से नौ तारीख से स्कूल दोबारा बंद कर दिया गया है, ठीक है। और केरला का कंडीशन आप देख ही रहे हैं, महाराष्ट्र का कंडीशन देख ही रहे हैं, आसाम का कंडीशन आप देख ही रहे हैं कि कंडीशन थोड़ा खराब होते जा रहे हैं। आपको लगेगा केसेस घट रहे हैं, केसेस अट्ठाईस हज़ार भी मिले हैं कल, लेकिन केसेस घटने का मतलब ये नहीं है फ्रेंड्स आर फैक्टर बढ़ गया। आर फैक्टर का मतलब क्या है कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संक्रमण अब तेजी से फैल रहा है, यानी एक व्यक्ति एक व्यक्ति को कंफर्म दे रहा है। अभी तक क्या था, जो आर फैक्टर था वो आधा हो गया था, यानी कि एक व्यक्ति से आधे लोग फैले थे, यानी कहा जा सकता है कि दो दो संक्रमित व्यक्ति है तो वो एक लोग को संक्रमित कर पा रहे थे, ठीक है। लेकिन अभी क्या होगा, एक एक को संक्रमित डायरेक्टली कर दे रहा है, यानी आर फैक्टर बढ़ गया, यानी इससे कहा जा सकता है कि खतरा फिर से बढ़ गया है, ठीक है। तो फ्रेंड्स लेकिन फिर भी क्या है, मैं डायरेक्टली ये नहीं कह सकता सितंबर, सितंबर में एग्जाम नहीं होगा, ठीक है, क्योंकि अभी तक मेरे पास ऐसा कोई ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आया, तो मैं ऐसा अफवाह नहीं फैलाऊंगा। मैं बस आपसे यही कहूँगा मुश्किल तो लग रहा है, लेकिन फिर भी आप उम्मीद करो। मैं तो आपसे शुरू से लगातार यही बात कह रहा हूँ कि अगर कोविड आ जाता है तो आपका एग्जाम सितंबर में मुश्किल है, तब नवंबर दिसंबर तक भी जा सकता है। अगर कोविड नहीं आता है फिर से, यानी बहुत ज़्यादा नहीं बढ़ता है, तो फिर सितंबर होने के मैक्सिमम चांसेस है। तो अभी मैं यही कहूँगा, अगर कोविड का बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता तो आपका एग्जाम सितंबर में ही होगा। अगर कोविड का इफेक्ट पड़ जाता है, कोविड बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो फिर एग्जाम सच में टल सकता है, फिर सितंबर मुश्किल हो सकता है, फिर आपका एग्जाम नवंबर दिसंबर तक भी जा सकता है। लेकिन एजेंसी के बारे में फ्रेंड्स कंफर्म है कि एजेंसी जो TCS या NSEIT नहीं है, महज एक अफवाह है, कुछ लोग अफवाह फैला रहे हैं, बाकी कुछ नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।